अध्याय दो, श्लोक तेरह, भगवत गीता। देहिनोऽस्मिन् यथा देहे कौमारं यौवनं जरा तथा देहान्तरप्राप्त धीरस्तत्र न मुह्यति। अनुवाद। जिस प्रकार देहधारी जीव आत्मा बाल्यावस्था से यौवन से वृद्धावस्था तक निरंतर चलती रहती है, उसी प्रकार मृत्यु के समय जीव आत्मा दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। ज्ञानी इससे भ्रमित नहीं होते। व्याख्या। श्री कृष्ण इस श्लोक में ऊर्जा संरक्षण के नियम के उस भाग को समझा रहे थे, जो कहता है ऊर्जा के रूप को परिवर्तित किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि एक जीवन काल में जन्म से लेकर मृत्यु तक हमारे भौतिक शरीर में बचपन से लेकर किशोर अवस्था तक, युवा अवस्था से लेकर वृद्ध अवस्था तक कई परिवर्तन होते हैं। यह मनुष्य जीवन की एक स्वाभाविक क्रिया है। इस प्रकार से जीव आत्मा की ऊर्जा शिशु के शरीर से किशोर शरीर में, किशोर शरीर से युवा शरीर में, युवा शरीर से परिपक्व शरीर में, परिपक्व शरीर से वृद्ध शरीर में और वृद्ध शरीर से मृत्यु तक कई बार स्थानांतरित की जा चुकी होती है। फिर मृत्यु के समय यह जीव आत्मा एक भौतिक शरीर को छोड़कर दूसरे भौतिक शरीर को धारण कर लेती है तथा फिर से एक शिशु के रूप में जन्म ले लेती है। इस प्रकार से श्री कृष्ण जीव आत्मा के स्थानांतरण के सिद्धांत को तथा जीव आत्मा के शाश्वत अस्तित्व को स्थापित कर रहे थे। इस प्रकार एक जीवन काल में हमारा भौतिक शरीर कई प्रकार के परिवर्तनों से होकर गुजरता है, पर इस भौतिक शरीर के अंदर जो एक निरंतर इकाई है जो कभी परिवर्तित नहीं होती, यह मनुष्य के अस्तित्व को अक्षुण्ण रखती है। इस निरंतर इकाई को जीव आत्मा कहते हैं। जीव आत्मा अभौतिक आयाम होने के कारण आदि और अंत तथा जीवन और मृत्यु के निरंतर चक्र से मुक्त होती है। यह निरंतर स्थिर और अस्तित्व में रहती है, परंतु भौतिक शरीर जो भौतिक आयाम का एक हिस्सा है, वह जन्म से ही अपने अंत की ओर बढ़ता रहता है। आधुनिक विज्ञान ने इस बात की पुष्टि की है कि इस क्षण जब मैं आपसे बोल रही हूँ, उसी क्षण मेरे शरीर में कई कोशिकाएं नष्ट हो रही हैं तथा कई नई कोशिकाएं निर्मित भी हो रही हैं। वास्तव में हमारे शरीर के अंदर कोशिकाओं के पुनर्निर्माण की यह प्रक्रिया कोशिकीय स्तर की तुलना में आणविक तथा परमाणु स्तर पर और भी ज्यादा तेज होती है। इस कारण एक जीवन काल में हमारा शरीर सात से दस वर्ष में पूरी तरह से नवनिर्मित हो जाता है। जीव आत्मा के स्थानांतरण का सिद्धांत पुनर्जन्म के सिद्धांत की नींव है।
जिस पर दुनिया भर के सभी धर्म के लोग जैसे हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, कबाला, सूफी, फकीर आदि विश्वास करते हैं। वास्तव में जब जीव आत्मा पुराने निष्क्रिय शरीर को त्याग देती है तो हम इसे मृत्यु कहते हैं, और जब जीव आत्मा अपने आप को एक नए शरीर में स्थानांतरित करती है तो हम इसे जन्म कहते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति जानते हैं कि हर प्राणी शाश्वत है, क्योंकि वह जीव आत्मा के स्थानांतरण के सिद्धांत को समझते हैं। इस प्रकार उनके पास किसी भी प्राणी के मृत्यु पर शोक करने का कोई कारण नहीं होता। इसलिए श्री कृष्ण अर्जुन को समझा रहे थे कि उन्हें भीष्म और द्रोण को मारने के विचार से शोकग्रस्त नहीं होना चाहिए, क्योंकि भीष्म और द्रोण दोनों वृद्ध हैं और अगर वे इस युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए तो ये उनके लिए सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि उनकी जीव आत्मा एक वृद्ध शरीर को त्याग एक शिशु का शरीर धारण कर लेगी और अगर वे इस युद्ध में अपने क्षत्रिय धर्म का निर्वाह करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए तो या तो उनको स्वर्ग प्राप्त होगा या फिर वे इस जीवन मृत्यु के चक्र को तोड़ मुक्त हो जाएंगे।
अगर आपको मेरे इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the Mystic Demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।